किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूँ दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम सरसों की खेती के बारे में बात करेंगे। सरसों की खेती से अधिकतम 15 क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन किसान भाई कैसे ले। किसान भाइयों, सरसों की बुवाई तो किसान भाई समय पर कर देते हैं, लेकिन कुछ किसान सरसों की खेती से ज़्यादा उत्पादन नहीं मिल पाते हैं। कुछ किसान आठ बोरी, कुछ किसान नौ बोरी, कुछ किसान भाई दस बोरी या कुछ किसान भाई बारह बोरी भी प्रति एकड़ यानी कि बारह क्विंटल तक प्रति एकड़ उत्पादन ले लेते हैं। ऐसे में वो कौन सी गलतियाँ हैं जिससे कुछ किसानों को ज़्यादा उत्पादन मिलता है और कुछ किसान उतना ज़्यादा उत्पादन नहीं ले पाते हैं। किसानों के लिए इस वीडियो में मैं आपको सरसों की खेती की कुछ महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा, जिससे किसान भाई प्रति एकड़ सरसों की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन ले सकते हैं। किसान भाई इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक और अपने किसान साथियों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली चीज़, सरसों की खेती से अधिक उत्पादन लेने के लिए हाइब्रिड किस्मों का चयन करें जो अधिक उत्पादन दे, जिसमें कि पायोनियर की पैंतालीस से छियालीस, इसके अलावा धान्या कंपनी की एम जे वन, एडवांटा कंपनी की चार सौ चौदह, इसके अलावा भी कई हाइब्रिड किस्में हैं। किस्में थोड़ी महंगी ज़रूर पड़ती है, लेकिन किसान भाई कीमत को देखकर ना घबराएं, जो वैरायटी अच्छी है उन्हीं का आप चयन करें। पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखना है। इसके अलावा सरसों की खेती अगेती करना चाहिए। किसान भाई पछेती बुआई करते हैं और बाद में देखते हैं कि पैदावार कम क्यों हुई। सरसों की खेती से अधिक उत्पादन लेने के लिए सरसों की हो सके तब तक आप अगेती बुआई करें। खेत के खेत की तैयारी व मिट्टी के बारे में बात करें तो सरसों की खेती आप सभी प्रकार की मिट्टी में कर सकते हैं। खेत की तैयारी आप नॉर्मल जो अन्य फसल लगाते हैं ठीक उसी प्रकार से सरसों के खेत की तैयारी भी होती है, लेकिन बुआई के समय खेत में सही खाद का प्रयोग करना जरूरी है, जैसे कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास और सल्फर। अगर आप एन पी के बारह बत्तीस सोलह के साथ सरसों की बुआई कर रहे हैं तो अलग से सल्फर का प्रयोग करें। अगर आप S S P plus D A P के साथ सरसों की बुआई कर रहे हैं तो अलग से पोटास का प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, बुआई के समय संतुलित खादों का प्रयोग आप अवश्य करें। उसके बाद संतुलित बीज दर भी डालना चाहिए। किसान भाई या तो कम बीज डालते हैं या ज़्यादा बीज डाल देते हैं, लेकिन संतुलित बीज दर डालने से ही सरसों के उत्पादन को बढ़ाया जा सकता है। सरसों की फसल में ज़्यादा फुटाव आता है, ज़्यादा शाखाएं निकलती है, जिससे सरसों की पैदावार ज़्यादा निकलती है। तो बात करते हैं कि कितनी बीज दर आपको लेना चाहिए। तो एक एकड़ में कम से कम आपको डेढ़ किलोग्राम सरसों का बीज डालना चाहिए। एक बीघे में 800 ग्राम के आसपास बीज डाल सकते हैं। हमारे क्षेत्र में एक के जी बीज डालते हैं। बहुत से किसान भाई बोलते हैं मेरे को कमेंट के माध्यम से कि आप गलत जानकारी दे रहे हैं। किसान भाइयों, एक बीघे में आप एक के जी सरसों की बुआई करेंगे तो उसमें से हो सकता है कि कुछ बीजों का अंकुरण ना हो हो भी जाए तो कुछ पौधे ख़त्म हो जाए समय पर पानी ना देने के कारण या ज़्यादा अगेती बिजाई के कारण, तो इसलिए 800 ग्राम से लेकर एक केजी तक बीज हम ज़रूर डालते हैं। तो आप भी संतुलित बीज डालें। इसके अलावा बुवाई के बाद सरसों जब उग जाती है तो दो काम होते हैं, जिससे कि सिंचाई प्रबंधन और खादों का प्रबंधन। सरसों में सिंचाई ज़्यादा जल्दी जल्दी ना करें, आवश्यकता के अनुसार सरसों में सिंचाई करें। खास करके सरसों में दूसरा या तीसरा पानी लगाते समय यूरिया का प्रयोग जरूर करें, जिसमें मौजूद नाइट्रोजन फसल की ग्रोथ को बढ़ाएगी, पौधे को हरा भरा बनाए रखेगी। सल्फर की कमी अगर आपके खेत में है तो यूरिया के साथ सल्फर मिलाकर भी दे सकते हैं। खरपतवारों को समय पर कंट्रोल करें, हो सके तो बुवाई के बाद ही पेंडामेथिलिन खरपतवार नाशक का प्रयोग करें। लाइनों में अगर बुवाई कर रहे हैं तो कुल्पे या डोरे चलाएं, खरपतवारों को कंट्रोल करें, निराई गुड़ाई कर सकते हैं। खरपतवारों के कारण सरसों की फसल को खाद अच्छी से मिलते हैं और जो सरसों में फुटाव है वो भी ज़्यादा आता है। इस प्रकार से खरपतवारों को कंट्रोल आप ज़रूर करें। ये कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं। इनके अलावा सरसों की खेती में अलग से कोई कार्य नहीं करना है, न ज़्यादा खर्चा करना है, न ज़्यादा देखरेख करनी है, किसी भी प्रकार से कोई भी काम आपको नहीं करता है। इन बातों को ध्यान रखना है, जिससे सरसों की खेती से आप इस साल अधिकतम उत्पादन ले पाएंगे। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।